Hey guys welcome back to the channel स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल रेडी टू फ्लाई में एक और नए व्लॉग के साथ। तो आज अपने सामने खड़ी है भाई KTM की Duke 200 brand new bike है। लेमिनेशन अभी जस्ट रिसेंटली कराई थी हल्की हल्की निकलने भी लग गई है। तो आज बात करेंगे इसके कुछ डिसएडवांटेज के बारे में, कुछ खामियाँ के बारे में, जो बहुत ज़्यादा बड़ी तो नहीं है, पर हाँ वो कहीं ना कहीं आप लोगों के पॉकेट के ऊपर, आप लोगों के ऊपर इफ़ेक्ट अच्छा खासा ये गाड़ी डालने वाली है। तो वीडियो को लंबा ना करते हुए फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं इसके कुछ डिसएडवांटेज के बारे में। अगर डिसएडवांटेज की बात अगर निकल के आई है ना तो कहीं ना कहीं भाई KTM ब्रांड है, सब लोगों को पता है भाई जो इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट है ना, भले ही वो 125 हो, ड्यूक 390 हो, ड्यूक 250 ड्यूक 200 हो, अच्छी खासी महँगी है भाई इसकी मेंटेनेंस। आप सर्विस भी कराने जाते हो, नॉर्मल फ्री सर्विस भी कराओगे ना, वो भी भाई आपकी नॉर्मल 200 सीसी की अगर कोई अदर ब्रांड की गाड़ी है ना, उससे ज़्यादा महँगी आपको इसके अंदर सर्विस देखने के लिए मिलेगी। इन बाय चांस अगर आपकी गाड़ी का कोई पार्ट्स डैमेज हो जाता है, कोई पार्ट्स खराब हो जाता है, या आपका छोटा सा कह सकते हो मीटर वगैरह या कुछ भी इंडिकेटर भी अगर खराब हो जाते हैं ना, तो भाई हज़ार हज़ार पंद्रह पंद्रह सौ रुपये के इसके सिंगल इंडिकेटर हैं। तो लगा लो भाई उस हिसाब से कितनी ज़्यादा ये कॉस्टली गाड़ी होने वाली है। ये तो मैंने बात करी सिर्फ और सिर्फ फ्री सर्विस की। अगर पेड सर्विस कराने जाओगे ना भाई, ये आपकी जान निकाल देगी। मतलब इतनी ज़्यादा भी कॉस्टली नहीं है, पर अगर नॉर्मल 200 सीसी की अगर बाइक से आप कंपेयर करोगे ना, तो ये भाई अच्छी खासी महंगी है। इवन इसके पार्ट्स भी अच्छे खासी महंगे हैं और अवेलेबिलिटी भी पार्ट्स की थोड़ी ना थोड़ी कम रहती है। सपोज that अगर आपकी पीछे की बैकलाइट टूट जाती है ना और आप डायरेक्ट लेने जाते हो, तो उसको लेने के लिए भी भाई आपको एक एक महीने डेढ़ डेढ़ महीने वेट करना पड़ेगा। तो अच्छे खासे टाइम ड्यूरेशन दे देते हैं वो इस चीज़ को लेके। और नंबर सेकंड की अगर मैं बात करूँ, जो इस गाड़ी का थोड़ा सा डिसएडवांटेज लगता है मेरे को, क्योंकि गाड़ी दो लाख तीस हज़ार रुपये कॉस्ट कर रही है, दो लाख तीस हज़ार रुपये हमसे ले रही है कंपनी, उसके बावजूद भी भाई अभी तक हेलोजन लाइट्स कौन देता है भाई यार। ये ये बजाज बना दिया, मतलब बजाज के शोरूमों में बिक रही है, अभी भी वही वाला फील दे रहे हैं कि हाँ भाई कुछ भी अपडेट नहीं करना। मतलब और जितनी भी बाइक है KTM आप सब लोगों को पता है सबसे ज़्यादा अपडेट देता है, और मतलब और गाड़ियों में बाद में आती है, पहले उसके अंदर आ जाती है। उसके बावजूद भी KTM Duke 200 में इतनी कॉस्टली होने के बावजूद भी अभी तक हेलोजन लाइट है यार। मतलब तीस दो लाख तीस हज़ार रुपये देने के बाद ये चीज़ें आपको देखने के लिए मिलती हैं, तो थोड़ा सा मन खट्टा होता ही होता है। तो ये मेरे को एक छोटा सा डिसएडवांटेज लगता है इस गाड़ी का। और एक और डिसएडवांटेज लगता है मेरे को इस गाड़ी का, हालांकि फीचर्स आपको इस गाड़ी के अंदर सारे मिल जाएंगे, पर कहीं ना कहीं अभी भी मीटर देखो यार, वो ओल्ड स्कूल वाला B S three B S four वाला मीटर थोड़ा सा तो चेंज कर देना चाहिए था। हालांकि पूरा टच डिस्प्ले नहीं करते, टीएफटी नहीं देते, पर थोड़ा सा मतलब यूनिक तो दे देते यार। गाड़ी को पूरा चेंज कर दिया, इसके टैंक से लेके बैक पोर्शन तक, चाहे फ्रंट पोर्शन, चाहे इसकी लाइट्स हो, सब कुछ चेंज कर दिया। मीटर फिर क्यों ऐसा छोड़ दिया, मीटर को भी कंपनी को चेंज कर देना चाहिए था। अब एक और चीज़ निकल के आती है, आपने गाड़ी ले ली, ये कुछ लोगों के लिए प्रॉब्लम होगी, कुछ लोगों के लिए नहीं होगी, पर मोस्टली लोगों के मैंने ये कमियां देखी हैं कि बहुत ज़्यादा फेस करते हैं ये वाली प्रॉब्लम। वो है भाई इसकी गाड़ी की चैन। मतलब आप इस गाड़ी को 400-500 किलोमीटर चलाओगे ना भाई, इसकी चैन ऐसी ढीली होने लग जाएगी, कच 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 करने लग जाएगी। बार बार इसको ल्यूप कराना पड़ेगा, बार बार टाइट करना पड़ेगा। ल्यूप तो चलो समझ आता है भाई, हर गाड़ी को करना पड़ता है, वो अच्छी बात है, जिससे आपकी चैन साफ रहेगी, आपका पिकअप अच्छा रहेगा, आपकी गियरिंग स्मूथ डलेगी, वो सारी चीज़ें ठीक है। पर यार चेन इतनी जल्दी ढीली हो जाती है ना, मतलब मन खट्टा सा हो जाता है, बार बार इसको ठीक कराओ, बार बार मतलब चैन टाइट कराओ। और कुछ लोग ऐसे हैं भाई जो इस गाड़ी को छेड़ते भी नहीं है, तो फिर प्रॉब्लम हो जाती है कि यार उसी जगह पे लेके जाना पड़ेगा मतलब कंपनी में ही लेके जाना पड़ेगा या किसी अच्छे उसके पास जाना पड़ेगा। इन बाई चांस अगर बीच रोड पे ये सब चीज़ें हो जाती है ना तो चैन उतरने का भी थोड़ा बहुत डर लगा रहता है। बाकी ऐसी सिचुएशन अभी तक मैंने किसी के मुँह से सुनी नहीं है, पर चैन बहुत जल्दी ढीली हो जाती है। अब एक और चीज़ निकल के आती है इसकी कमी के ऊपर, वो है इस गाड़ी का हीटिंग इशू। हीटिंग इशू की बात करो ना भाई, आप अगर स्पेशली सिटी बता रहा हूँ, ठीक है, हाईवे को तो बाद में कंटिन्यू करेंगे, पर अगर आप सिटी में चला रहे हो ना भाई, हल्का सा मतलब आप मान लो 100-200 मीटर भी अगर हल्का सा गली के बाहर भी निकले ना, इतनी जल्दी चालू हो जाता है भाई, ऊपर से आवाज़ करने लग जाता है, करके आवाज़ चालू हो जाती है इसकी, इसके फ़ैन चालू हो जाते हैं और अच्छी खासी हीट ये भाई यहाँ तक फेंकता है ऊपर तक। हाईवे पे थोड़ा सा कम मतलब एक्टिव होता है ये, क्योंकि हवा लगती रहती है तो अच्छा खासा ठंडा, अच्छी खासी ठंडक इसको मिलती रहती है। पर सिटी में भाई पर्सनली हर 10-10 मिनट पे 5-5 मिनट में फटाफट चालू हो जाता है। मतलब कंपनी ने 390 में ये चीज़ें सुधार दी हैं, हीटिंग इशू कम कर दिया, तो इस गाड़ी के अंदर भी कर देना चाहिए था मेरे भाई। अभी भी वही सेम चीज़ है यार, अभी भी हीटिंग इशू गाड़ी के अंदर फेस करना पड़ रहा है। एक तो रेडिएटर इतनी जल्दी चालू हो जाता है, उस चीज़ से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तो चलो इसका नेचर है, हाई कंप्रेशन इंजन है, वो हो गई होगा। पर हीटिंग इशू भाई यहाँ तक आता है ना, तो वो फिर भाई गर्मियों में तो आप लोगों को पता है अच्छी खासी दुख दुविधा देने वाला है फिर ये। और एक चीज़ और भाई मेरे से जो मिस आउट हो गई थी वो मैं अब ऐड कर देता हूँ, वो है भाई इस गाड़ी के अंदर वाइब्रेशन। मतलब पहले वाली गाड़ियों में थी, मतलब बी एस थ्री जो मैंने ऑन करी थी एक साल दो साल मैंने भी उसको चलाया, बी एस फोर थी मेरी, उसको मैंने अच्छे खासे टाइम तक चलाया, उसके अंदर भी भाई सेम वाइब्रेशन थी। और अभी मैं एक छोटी सी राइड मार के आया था अभी रिसेंटली, उसके अंदर भी भाई मेरे को, इसके अंदर भी मतलब मेरे को वही वाली वाइब फील हुई, वही वाले वाइब्रेशन फील हुए जो मेरे को बी एस थ्री और बी एस फोर में हुआ करते थे। मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, जैसे आप सात हज़ार आर पी एम क्रॉस करोगे ना, अच्छे खासे भाई टैंक के पास आपको वाइब्रेशन इस गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलने वाले। तो ये भी एक इस गाड़ी का डिसएडवांटेज बन जाता है। और एक और चीज़ जो इस गाड़ी की निकल के आती है डिसएडवांटेज के ऊपर, वो है इस गाड़ी का भाई भाई वो पर्सनली मेरे को थोड़ा सा ज़्यादा <laughs> टच करती है वो चीज़, वो है भाई इस गाड़ी की सीट हाइट। आप लोगों को मैं लाइव डेमो दिखा देता हूँ, नहीं तो मेरे भाई फ़ोन पकड़ो, देखो भाई मेरी हाइट, इतने मोटे शूज़ पहन रखे हैं मैंने, उसके बावजूद भी भाई मेरी 5.5 है, 5.6 है याद नहीं है, पर 5.5 ही मान के चलो।
ये देख रहे हो कितने मोटे मोटे जूते पहन रखे हैं?
ये देखो
दोनों तरफ़ के देख लो।
दोनों तरफ के देख लो, एक करके भी दिखा दे।
एक के भी दिखा दिया भाई, ले। ये देख रहे हो, इतना मोटा जूता पहनने के बाद भी।
इतने मोटे जूते पहनने के बावजूद भी भाई मेरे पैर इतने इतने आ रहे हैं, मतलब माइनर माइनर से। तो शॉर्ट राइडर्स को भाई कहीं ना कहीं थोड़े से टास्क ज़्यादा मिलेंगे, थोड़ा सा उनका मतलब कह सकते हो थोड़ी सी उनको प्रॉब्लम ज़्यादा फेस करने के लिए इसके अंदर देखने के लिए मिलेगी। और ऑफ रोडिंग में तो अच्छी खासी प्रॉब्लम आपको फेस करने के लिए मिलेगी।
और अगर ऑफ़ रोडिंग में चले जाओगे तो, तो ज़्यादा।
सोचो एक चीज़ सोचो, अगर आप यूँ खड़े हो, आपकी थोड़ी सी हाइट कम है, मेरी जितनी हाइट है, और, और इधर की तरफ गड्ढा है और पैर चला गया ना, ओए, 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 ऐसे हो जाएगी।
और एक गड्ढा हो इधर राइट वाले पे।
पर इसका एक प्लस पॉइंट हो जाता है, वो है इसका लाइट वेट, वो इसको कहीं ना कहीं दबा देता है। और भाई सीट हाइट थोड़ी सी ज़्यादा है तो वो कहीं ना कहीं आप लोगों को इसके अंदर प्रॉब्लम करने वाली है। अब एक चीज़ और भाई, इसकी मतलब कंफर्ट की अगर बात करें तो भाई कंफर्ट बहुत अच्छा है गाड़ी का, गाड़ी का पोस्चर भी बहुत अच्छा है बैठने का, बिल्कुल भी आपको फटीक नहीं करती। पर कहीं ना कहीं KTM की हर गाड़ी की, हर ब्रांड की हर गाड़ी में सीट भाई इतनी टाइट क्यों देती है कंपनी?
क्या पैसे नहीं ले रही क्या हमसे? ये देखो भाई, कितनी टाइट है। अब तो थोड़ी बहुत सुधार दी है, पर एक चीज़ अच्छी कर दी कंपनी ने कि पीछे वाली है ना, पहले बहुत छोटी आती थी, अब थोड़ी सी चौड़ी कर दी है और ये पोर्शन भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा कर दिया, जिसकी वजह से आपको लगेज बांधना हो या मतलब बंदा बैठाना हो तो थोड़ा सा कंफर्टेबल हो जाता है। पर जो सीट की कुशनिंग है भाई, वो बहुत ज़्यादा टाइट है। अगर आप अच्छे खासे समय तक इसको चला रहे हो या अच्छे खासे टाइम से कंटिन्यूसली चला रहे हो, एक दो घंटे कंटिन्यू तो थोड़े से आपको बर्ड्स में प्रॉब्लम होने वाले है, थोड़े से दर्द मिलने वाला है। एक चीज़ और one of the last thing जो लोगों को सबसे ज़्यादा मतलब हिट करेगी, वो है भाई इस गाड़ी की माइलेज वो मैं कंसीडर नहीं करता हूँ, वो लोगों को चलाने के ऊपर है। पर भाई अभी तक मैंने जितने भी लोगों से पूछा है, जितने भी लोगों का रिव्यू लिया है ना ड्यूक टू हंड्रेड की माइलेज उतनी अच्छी नहीं है यार, जितनी और दो सौ सीसी की, ढाई सौ सीसी की माइलेज है। मतलब अगर आप ड्यूक 250 से भी अगर कंपेयर करोगे ना तो कहीं ना कहीं भाई दोनों की माइलेज सेम ही निकलेगी, एक दो का फ़र्क आएगा। अगर वो सत्ताईस की माइलेज दे रही है ना तो ये पच्चीस की माइलेज देगी, बस। तो बंदा फिर ड्यूक 250 ले लेगा यार, ड्यूक 200 क्यों लेगा? माइलेज कहीं ना कहीं इस गाड़ी की थोड़ी सी कम है, सिटी में चलाओगे तो और ज़्यादा कम मिलेगी, हाईवे पे आपको थोड़ी बहुत अच्छी मिल सकती है। और मैं इस चीज़ को कंसिडर इसलिए नहीं करता क्योंकि भाई वो राइडर राइडर के ऊपर है, वो कैसा चलाता है कैसा नहीं चलाता। तो करते हैं इस वीडियो को एंड, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, love you all and take care to all of you मेरे भाइयों।